भाजपा और सुभाषपा के बीच गठबंधन को भले ही तय माना जा रहा हो, लेकिन सीटों को लेकर मामला फंसा है। सुभाषपा अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर की ओर से दो से तीन सीटों पर दावेदारी पेश किए जाने की बात कही जा रही। वहीं भाजपा राजभर के प्रभाव वाले क्षेत्रों में होने वाले नफा और नुकसान का आकलन करने के बाद ही सीटें तय करने के मूड में है। इस मुद्दे पर जल्द ही दोनों दलों के नेताओं के बीच दिल्ली में बैठक होने की संभावना है। 2019 के लोकसभा चुनाव में भाजपा के गठबंधन यानी एनडीए को प्रदेश में चौसठ सीटें मिली थी। इनमें से बासठ अकेले भाजपा की थी। अब 24 के होने वाले लोकसभा चुनाव में भाजपा प्रदेश की 80 सीटों को जीतने का लक्ष्य बना रही है। इसीलिए गाजीपुर से गोरखपुर और बस्ती से बलिया तक की दो दर्जन से अधिक सीटों पर राजभर जाति के मतदाताओं की अनदेखी भाजपा के लिए आसान नहीं होगी। हालांकि अभी ये कहना मुश्किल है कि साथ आने पर भाजपा और सुभाषपा को कितनी सीटें देगी। फिर भी ओम प्रकाश राजभर ने भाजपा नेतृत्व के सामने पूर्वांचल और अवध क्षेत्र में आने वाली लोकसभा की 28 सीटों पर राजभर बिरादरी के मतदाताओं की संख्या का ब्यौरा रख दिया, ताकि सीटें तय करते समय इसका ख्याल रखा जा सके। ये भी गौर करने वाली बात है कि 2019 के लोकसभा चुनाव में सीटों के बंटवारे के मुद्दे पर ही राजभर और भाजपा के बीच तनातनी शुरू हुई थी, जिसका परिणाम 2022 के लोकसभा चुनाव से पहले राजभर और भाजपा के गठबंधन की टूट के तौर पर सामने आया। फिलहाल ओम प्रकाश राजभर सपा से गठबंधन टूटने के बाद बसपा और कांग्रेस से दोस्ती की स्थिति में नफा नुकसान का आकलन कर चुके हैं। उनको समझ में आ चुका है कि भाजपा के अलावा किसी अन्य दूसरे दल से गठबंधन करने का कोई फायदा नहीं रहेगा। वहीं दूसरी तरफ भाजपा नेतृत्व भी समझ चुकी है कि पूर्वांचल की सियासी गणित को उनके सामने हिंदू वोटों का बिखराव रोकना और ज्यादा से ज्यादा वोट हासिल करना बहुत जरूरी है। इसीलिए राजभर जाति को अपने पाले में रखने की जरूरत है। इन परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए भाजपा राजभर को सीटवार प्रभाव के दावे का आकलन कर रही है। इसके बाद ही सीटों के बंटवारे का फॉर्मूला तय होगा।